Hi friends, thank you for watching. दोस्तों, आज का जो टॉपिक है वो आपकी अपनी लाइफ से रिलेटेड है कि किस तरह से आपकी लाइफ डिजाइन होती है और किस तरह आपका माइंड आपकी सफलता, सक्षमता और समृद्धि की ओर आपको लेके जाता है। क्या करता है आपका subconscious mind, आज उस पे हम डिस्कस करने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, आपकी लाइफ आपके perception का प्रिंट आउट है। यदि आप भी ये जानना चाहते हैं कि किस तरह आपकी लाइफ आपके perception पे डिपेंड करती है तो ये video अंत तक देखिएगा। फ्रेंड्स, यदि आप इस चैनल पे नए हैं तो यहाँ क्लिक करके सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि लेटेस्ट वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, अपने subconscious mind को कंट्रोल करना सीखो, हैंडल करना सीखो। आपको प्रोग्राम कर दिया गया है, आपका नैरेटिव और आपका थॉट पैटर्न सेट कर दिया गया है आपकी सोसाइटी के द्वारा, मीडिया और सोशल मीडिया के द्वारा, स्कूल और कॉलेजेस के द्वारा, और आप उन्हीं पैटर्न्स पर जी रहे हैं, उन्हीं परसेप्शंस के अनुसार आपने अपनी लाइफ बना ली है। दोस्तों, कई बार आपने देखा होगा कि किस तरह से आप मोबाइल पे एक छोटा सा काम करने के लिए पहुंचते हो और वहां से जिस काम के लिए आप गए थे उस काम को भूल करके दूसरी तरफ दूसरी चीजों में एंगेज हो जाते हो। क्यों? क्योंकि वो आपके माइंड को प्रोग्राम कर रहा है। आपने बहुत सी एडवर्टाइजमेंट देखी हैं जिनके पीछे एक टैगलाइन होती है और वो टैगलाइन आपके subconscious mind को प्रोग्राम कर रही होती है और आप उसी टैगलाइन के साथ में अपने नैरेटिव को सेट कर लेते हैं। जैसे ठंडा मतलब क्यों? क्योंकि वो बार-बार आपके पास दे करके आपने उसको अपने subconscious mind में पैटर्न दे दिया है। जैसे काफी लोग कहते हैं डैश पीने वालों की बात ही कुछ और होती है। क्या आपके सराउंडिंग का ये माहौल आपके फोकस को चेंज नहीं कर रहा है, आपको रिडायरेक्ट नहीं कर रहा है जहां जाना था उसकी जगह कहीं और? कहने का मतलब यह है कि आप अपने अपने बच्चों के और इस सोसाइटी के दिमाग में क्या डाल रहे हैं, किस तरह उनका perception चेंज कर रहे हैं, किस तरह उनका perception सेट कर रहे हैं। डैश पीने वालों की कुछ बात ही कुछ और होती है और बच्चा उस तरफ रिडायरेक्ट हो रहा है, उस तरफ अट्रैक्टिव हो रहा है कि इसको पीने की तो बात ही कुछ और है। तो कहीं ना कहीं वो चीजें उसके को subconscious mind में अपना पैटर्न सेट कर रही है।
गुटखा वाले यूज करते हैं, शहंशाहों की पसंद। जबकि इनसे मिलता क्या है? आपको कैंसर हो सकता है, आपका चेहरा खराब हो सकता है और सोसाइटी में आपकी रिस्पेक्ट खराब हो सकती है। फिर भी आप उसकी तरफ क्यों एडिक्टेड हो रहे हैं? उसकी वजह है कि आपका perception. देखिए, जहां सास और बहू का बहुत ही पवित्र और बेहतरीन रिश्ता था, जिसमें एक दूसरे की केयर करके एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में एक परिवार की बुनियाद दी जाती थी, वहां जिस घर में यदि सास बहू सीरियल चल रहा होगा, वहां पर उस सीरियल ने दोनों के अंदर एक एनिमिटी क्रिएट कर दी, जो एक दूसरे को गलत नजर से देखते रहते हैं। जिन लोगों ने 30 दिन तक क्राइम पेट्रोल जैसे सीरियल को अगर देख लिया तो वो अपने ही बच्चों पे, अपनी ही बीबी पे शक करने लग जाएगा। क्या दे रहा है वो? आपके माइंड में एक नैरेटिव फीड कर रहा है। क्या ऐसे ही नैरेटिव आपकी अपनी हेल्थ के प्रति, आपके अपने फाइनेंस के प्रति, आपके अपने रिलेशनशिप के प्रति आपके पास नहीं सेट किए हुए हैं? जैसे पैसा कमाना मुश्किल है, सफलता आसान नहीं है, तुमने तो फेल ही होना है, पैसा बुराई लाता है, हमारे यहाँ माहौल नहीं है, आपकी ऐसी किस्मत नहीं है, ऐसे कितने ही पैटर्न आपके पास पड़े हुए हैं, कितने ही perception आपके पास पड़े हुए हैं। आपका perception आपके बिहेवियर को डिजाइन करता है, आपका बिहेवियर एक्शन को डिजाइन करते हैं और एक्शन एक रिजल्ट प्रोड्यूस करते हैं आपकी लाइफ में। जब भी perception चेंज हुआ है, एक सिनेरियो चेंज हुआ है। एक छोटी स्टोरी याद आती है 1983 में जब Kapil Dev Indian cricket team को लीड कर रहे थे और वर्ल्ड कप में पहुंचे, पूरी टीम से किसी को भी एक्सपेक्टेशन नहीं थी कि वो वर्ल्ड कप जीत पाएंगे, क्योंकि 75 और 79 की winner West Indies team mightiest team थी, हर कोई उसी से एक्सपेक्टेशन लगाए हुए था। लेकिन एक व्यक्ति के perception ने सिनेरियो चेंज किया। जी हां दोस्तों, कपिल देव ने अपनी टीम से कहा कि अभी नहीं तो कभी नहीं। इस टैग के साथ उन्होंने अपनी पूरी टीम को मोटिवेट किया और उस पूरी टीम में ये जुनून भरा कि अभी नहीं तो कभी नहीं। और उन्होंने जीतते जीतते लास्ट फाइनल में उन्होंने फिर एक बार अपनी टीम को इकट्ठे करके फिर समझाया कि अभी नहीं तो कभी नहीं। और उस टैगलाइन ने, इस perception ने इंडिया को एक वर्ल्ड कप जिताया। तो दोस्तों, जब भी perception चेंज हुआ है, पूरा सिनेरियो चेंज हुआ है। अब आप सोचिए कि आपके पास कौन से परसेप्शंस पड़े हुए हैं, क्या आपको उनको चेंज करने की जरूरत है या नहीं? मुझे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करके जरूर बताएं। हमारे subconscious mind में पड़े हुए नैरेटिव को, perception को, थॉट पैटर्न को अगर हमें चेंज करना है तो किस तरह आप अपने perception को चेंज कर सकते हैं।
Perception को चेंज करने के लिए सबसे पहले आपको ये देखना होगा कि क्या ये जो भी विचार आपके पास है, जो भी थॉट आपके पास पड़ा हुआ है, जो भी perception आपके पास पड़ा हुआ है, क्या ये यूनिवर्सल ट्रूथ है? यदि हाँ तो छोड़ दीजिए उसको, वो perception नहीं है, वो एक फैक्ट है। और यदि वो यूनिवर्सल सत्य नहीं है तो वो perception है। अब बात आती है perception को चेंज करने की। तो perception को चेंज करने के लिए सबसे पहला है रिपीटेशन। जी हाँ दोस्तों, यदि आप अपने perception को जो चेंज करना चाहते हैं, उसमें जो चेंज करना चाहते हैं उस तरह का आप 21 डेज तक रेगुलर रिपीटेशन करते हैं तो आप उस चीज को अपने अंदर रिटेन कर सकते हैं, नए perception को बना सकते हैं। दूसरा तरीका है, perception को देखते हैं तो आपके अंदर क्या फीलिंग आती है, उन फीलिंग्स को मॉनिटर करो और देखो कि वो फीलिंग है कहां पर, किस तरह की फीलिंग है, क्या इंटेंसिटी है। उन सब चीजों को मॉनिटर करते हुए उसको एक जगह से दूसरी जगह लोकेट करो और उसकी डेंसिटी को कम करो। जब आप ये करोगे तो आपके perception की पावर चेंज होती चली जाएगी और आपका perception चेंज होता चला जाएगा। दूसरा तरीका है कि आप अफर्मेशंस का यूज करो। जी हाँ, ऑडियो अफर्मेशंस हमारे वैदिक टाइम से ही ये चीजें हमें बताई जाती हैं कि आप सही सोचो, सही बोलो, सही देखो। दोस्तों, जहां सुनने की बात आती है तो अफर्मेशंस अपने आप से की हुई बातें होती हैं। आप अपने आप को बेहतरीन सेल्फ अफर्मेशन जो उन परसेप्शंस को तोड़ेंगी। यदि आप सेल्फ अफर्मेशन क्रिएट नहीं कर पा रहे हो, इस डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा जो मेरी पुरानी video है कि अफर्मेशंस कैसे करें, आप उसको देख सकते हैं। तीसरा है visualisation. जी हाँ दोस्तों, विजुअल सेंस भी हमारा बहुत ज्यादा काम करता है हमारे पास नैरेटिव क्रिएट करने के लिए। इसलिए आप, आप विजुअलाइज कर सकते हो नए perception को, और उस perception में आप देखोगे कि किस तरह से आप काम कर रहे हो, किस तरह आप रिएक्ट कर रहे हो, किस तरह लोगों से मिल रहे हो, किस तरह लोग आपको रिस्पॉन्स कर रहे हैं। उन सब चीज़ों को आप विजुअलाइज करके देखोगे तो ये प्रैक्टिस भी आपके perception को चेंज करने में बेहतरीन तरीके से हेल्प करेगी। यदि आपको visualisation में भी कोई इशू आता है तो मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में visualisation की एक video का भी लिंक होगा, आप उसको देख करके भी अपने perception को चेंज कर सकते हो। दोस्तों, आज के video में इतना ही। मिलते हैं जल्दी ही अगले video में नए टॉपिक के साथ में। आपको ये video कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं, और आप किसी और चीज़ पे video चाहते हैं तो भी मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर लिख सकते हैं, ताकि हम नेक्स्ट video उस टॉपिक से रिलेटेड आपके लिए ला पाएं। और यदि आप इस चैनल पे नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जरूर दबाइएगा ताकि लेटेस्ट वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। मिलते हैं जल्दी ही। जय हिंद, जय भारत।